Good evening students. आज हम लोग class 9 physics का सेकेंड टर्म का फर्स्ट चैप्टर यानी Floatation पढ़ेंगे। Floatation चैप्टर पढ़ने से पहले कुछ टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि पहला है थ्रस्ट एंड प्रेशर। थ्रस्ट क्या है, प्रेशर की फॉर्मूला क्या है, प्रेशर किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। Then we will discuss consequences of pressure, जिसमें हम लोग देखेंगे कि प्रेशर किस परिस्थिति में ज़्यादा होता है या प्रेशर को, प्रेशर की वैल्यू को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, प्रेशर की वैल्यू को हम कैसे घटा भी सकते हैं जहाँ ज़रूरत हो। उसके बाद हम लोग प्रेशर इन लिक्विड्स पढ़ेंगे। लिक्विड के अंदर किसी भी पॉइंट पे कितनी प्रेशर होती है, कैसे उसे कैलकुलेट की जाए। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं थ्रस्ट। What is thrust? तो जब हम प्रेशर की बात करते हैं तो प्रेशर हम लोगों ने 8 में पढ़ा है। प्रेशर इक्वल होता है फोर्स बाई एरिया। अब जब किसी सरफेस पर हम परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगाते हैं तो वो फोर्स कहलाती है थ्रस्ट। यानी थ्रस्ट भी एक फोर्स है जो परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलर डायरेक्शन पे किसी सरफेस पर लगाई जाए। तब हम प्रेशर का डेफिनेशन ये भी दे सकते हैं कि pressure is equal to thrust by area, या इसे हम कह सकते हैं थ्रस्ट पर यूनिट एरिया। अब pressure is equal to थ्रस्ट यानी फोर्स बाई एरिया, जिसको अगर हम ए मानते हैं, तो हम यहाँ देख पाते हैं कि प्रेशर दो क्वांटिटी पर डिपेंड करती है और वो क्वांटिटी है एक फोर्स और दूसरी एरिया। कौन सी एरिया? जिस एरिया पर प्रेशर लगाई जा रही है। और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि प्रेशर जो है वो फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी फोर्स की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो प्रेशर भी साथ-साथ बढ़ेगी और फोर्स अगर कम लगाई जाएगी प्रेशर भी कम होगी। सेकेंड है एरिया, और एरिया के साथ प्रेशर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी अगर एरिया ज़्यादा एरिया पर प्रेशर लगाई जा रही है तो प्रेशर की वैल्यू घट जाती, और कम एरिया पर अगर प्रेशर लगाई जा रही है तो प्रेशर की वैल्यू बढ़ जाती है। तो हम यहाँ पर ये, आ, समझ गए कि pressure increases with increase in area of contact. Area of contact यानी जिस पर्टिकुलर एरिया पर हम प्रेशर लगा रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं, उस एरिया की वैल्यू। जैसे हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेंगे जिस पे हम ये कंसिक्वेंस ऑफ प्रेशर की जो बात किए हैं वो भी यहाँ पर हम क्लियर करेंगे कि पहले हम बात कर रहे हैं कि प्रेशर एरिया के, अ, घटने के साथ pressure increases with increase in area, increase नहीं, with pressure increases with decrease in area, sorry, area के वैल्यू हम जितना घटाएंगे प्रेशर की वैल्यू उतनी बढ़ेगी। जैसे हम अगर कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, जैसे, अ, पेपर पिन, नेल यानी कांटी, इन चीज़ों को जब हम किसी सरफेस पे घुसाने की कोशिश करते हैं, जैसे पेपर पिन से हम दो पेपर को स्टिच करते हैं, नेल को हम किसी लकड़ी या दीवार पर ठोकते हैं, तो जब इसकी एंड शार्प होती है तब आसानी से हम उसे किसी भी सरफेस पे पुश कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि जब इसकी एंड शार्प होगी या नुकीला होगी तो कम फोर्स लगाने पर भी प्रेशर की वैल्यू बढ़ जाएगी, क्योंकि एरिया कम है। इसलिए कम प्रेशर, कम फोर्स लगा कर के भी हम ज़्यादा प्रेशर पा सकते हैं और इसको इजीली हम उस सरफेस पे इंसर्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ हम लोग देखेंगे कि pressure decreases with increase in area of contact, यानी एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट को अगर बढ़ा देते हैं तो प्रेशर डिक्रीज कर जाती, घट जाती है। इस पे हम एग्जांपल्स क्या लिख सकते हैं? In heavy vehicle double tyres are used. Double tyres हम देखते हैं ट्रक में, बस में जो हेवी व्हीकल्स हैं उसके पीछे में दो दो चक्के, दो दो टायर्स लगे रहते हैं। क्यों हम दो टायर्स लगाते हैं जबकि हमने कार में एक ही टायर पीछे लगाते हैं, दोनों तरफ एक एक, लेकिन ट्रक और बस में दो दो टायर क्यों लगाते हैं? क्योंकि ट्रक और बस जो है वो हेवी व्हीकल है, उस पर ज़्यादा लोड डाली जाती है, तो वो सारी लोड के कारण जो प्रेशर लगती है वो रोड पर लगती है और टायर्स के ज़रिए ही लगती है। तो अगर हम हेवी व्हीकल्स में सिंगल टायर्स पीछे देंगे तो रोड के साथ उसकी एरिया कम हो जाएगी, जिसके कारण प्रेशर की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, जिस एक्सेस प्रेशर से टायर जो है वो बस्ट कर सकती है और जब किसी गीली ज़मीन पर गाड़ी चलेगी तो उसमें वो धंस भी सकती है। लेकिन अगर हम डबल टायर्स यूज़ करेंगे तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ेगा, जिससे रोड पर पड़ने वाली प्रेशर कम हो जाएगी। फिर हम देखते हैं कि जब हम एक घर कंस्ट्रक्ट करते, घर बनाते हैं तो ज़मीन को खोदकर सबसे पहले हम फाउंडेशन यानी नींव डालते हैं। तो सबसे नीचे से जहाँ दीवार शुरू करते हैं वो दीवार काफ़ी चौड़ी बनाई जाती है, उसके ऊपर फिर थोड़ी सी दीवार उससे कम चौड़ी दूर तक थोड़ी बनाई जाती है और फाइनली जब हम दीवार छत तक खड़ा करते हैं तो उसकी चौड़ाई इन तीनों से कम होती है। तो क्यों हम नीचे वाले दीवार को चौड़ी बनाते हैं, क्यों ना हम इसी चौड़ाई की दीवार शुरू से स्टार्ट करते हैं। तो इसका कारण वही है कि हम जब घर बना देंगे और घर के आ, पूरी घर बन जाएगी तो उसकी जो लोड होगी वो इसी ज़मीन पर पड़ेगी। तो अगर हम नीचे में दीवार को चौड़ा नहीं करेंगे तो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट कम होने के कारण बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगी, जिसके कारण दीवारें क्रैक हो सकती है और घर धीरे धीरे कोलैप्स भी कर सकती है, ज़मीन के नीचे बैठ सकती है। इसलिए हम घर के दीवार के नीचे वाले हिस्से को काफ़ी चौड़ी बना दी है, वाइड कर दिए, ताकि जो प्रेशर लगे वो कम लगे। तो ये सब कुछ कंसिक्वेंसेस है प्रेशर का कि कहीं पर हम एरिया को बढ़ाकर प्रेशर को कम कर रहे हैं, कहीं पर एरिया को कम करके हम प्रेशर को बढ़ा रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे प्रेशर इन लिक्विड। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारी होगी प्रेशर इन लिक्विड। एक लिक्विड के अंदर कितना प्रेशर होता है और उसे हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमने मान लिया यहाँ पर एक बीकर, जिस बीकर में हमने पानी भर रखा है। अब इस बीकर के अंदर किसी पॉइंट को हम लेंगे, मान लेते हैं उस पॉइंट का नाम हमने दे दिया P, और हम ये कैलकुलेट करेंगे, जानना चाहेंगे कि उस P पर कितनी प्रेशर लिक्विड डाल रही है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पानी के अंदर पानी से बनी हुई हम एक सिलेंडर कंसीडर करेंगे। पानी के अंदर हम एक वर्चुअल सिलेंडर कंसीडर करेंगे जो पानी से ही बनी हुई है। तो जब सिलेंडर होगा तो उस सिलेंडर की एक हाइट होगी, हम उस हाइट को मान लेते हैं h, ठीक है, और वही हाइट पर, यानी उसी हाइट पर, उसी डिस्टेंस पर हम पॉइंट लिए हैं, यानी पानी के ऊपरी सतह से हम h depth पर एक पॉइंट कंसिडर किए हैं और उस पर हम निकालने वाले हैं प्रेशर की वैल्यू। तो ये जो सर सिलेंडर हमने पानी का मान लिया अंदर में, तो सिलेंडर का जो निचला हिस्सा होता है वो सर्कुलर होता है। तो नीचे वाली जो बेस है वो सर्कुलर है। तो हम उस सर्कुलर बेस का हम यहाँ कुछ चीज़ मान लेंगे, जैसे डेंसिटी ऑफ लिक्विड, जो पानी हम लिए हैं या लिक्विड लिए हैं उसकी डेंसिटी को हम मान लेते हैं। ये सिंबल को हम पढ़ेंगे rho. It looks like P but it is called rho. तो डेंसिटी का सिंबल रो यूज़ करते हैं। तो रो हमने डेंसिटी मान लिया पानी का। Height of liquid column, liquid column मतलब हमने जो सिलेंडर माना है पानी के अंदर उसकी हाइट हमने मान लिया एच है। अब area of cross section, area of cross section क्या है कि इस सिलेंडर के एक एंड की एरिया जो कि सर्कुलर है। Area of cross section of cylindrical column of water, यानी सिलेंडर से सिलेंडर की शेप में बनी हुई पानी की एक लेयर को हमने लिया है, उसका एरिया को अगर हम मान लेते हैं एट ए, ठीक है। अब हम, आ, ये निकालेंगे कि पहले हम लोग देखेंगे कि डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है। तो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है density is equal to mass by volume. तो हमने जिस पानी की, अ, सिलेंड्रिकल कॉलम लिए हैं उस पानी का अगर हम मास निकालना चाहें तो mass of water of cylindrical column, जो सिलेंडर माना हुआ है पानी का, उसका मास कितना होगा? तो मास is equal to होगा डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, यानी उतना पानी का वॉल्यूम इनटू पानी का डेंसिटी। तो मास is equal to हो गया डेंसिटी हमने माना रो, और वॉल्यूम क्या होगा? तो वॉल्यूम हमने यहाँ सिलेंडर माना हुआ है पानी का, तो सिलेंडर का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर into height. तो हाइट हमने एच माना है। ऐसे सिलेंडर, सिलेंडर का वॉल्यूम होता है pi R square L, L is the height, तो यहाँ हाइट हमने एच माना है। अब जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमने माना ए, वो कैसा है? वो सर्कुलर है, तो सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर। तो इसका मतलब मास इज इक्वल टू हो जाएगा rho into A into H, ठीक है। ये हो गया मास उस पानी का। अब हमने न्यूटन्स के सेकेंड लॉ से पढ़े हुए हैं F is equal to M into G, ठीक है। अब, आ, फोर्स इज इक्वल टू, अब हम इस मास के जगह इस वैल्यू को बैठाएँगे तो rho into A into H into G, और हम ये भी फॉर्मूला पढ़े हैं कि प्रेशर इज इक्वल टू होता है फोर्स बाई एरिया, राइट। तो प्रेशर यहाँ कौन सी प्रेशर, जो प्रेशर लिक्विड लगा रही है उस पॉइंट पर, पी पर, तो प्रेशर इज इक्वल टू उस पानी का जितना द्वारा जितना फोर्स लगाई जा रही है, यानी यहाँ फोर्स की वैल्यू है rho into A into H into G divided by A, ये दोनों एक कट जाता है। देयरफॉर लिक्विड प्रेशर कितना हो गया, rho into H into G. तो यही है हमारी फार्मूला प्रेशर की। लिक्विड के अंदर, किसी भी लिक्विड के अंदर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हम प्रेशर निकालना चाहेंगे तो उस प्रेशर की वैल्यू क्या होगी, वो होगी density of the liquid into height of the point from the upper surface of water, पानी की सरफेस से उस पॉइंट तक की गहराई, into acceleration due to gravity, जिसकी वैल्यू 9.8 होता है। इस तरह से हम लिक्विड के अंदर किसी पॉइंट पे प्रेशर निकाल सकते हैं। ओके, और एक छोटी सी टॉपिक हम लोग और डिस्कस करेंगे, वो है अपथ्रस्ट और buoyant force ये क्या होता है? हमने ये महसूस किया है कि जब हम किसी भी लिक्विड में, जैसे ये बीकर में एक लिक्विड डाली है, इसमें हम कोई सॉलिड को डुबोते हैं तो हमें ये महसूस होती है कि सॉलिड को एक फोर्स नीचे से ऊपर की ओर पुश कर रही है। ये हम फील करते हैं, जिसके कारण हमें दबाकर सॉलिड को अंदर, पानी के अंदर ले जाना पड़ता है। Some force is acting upward, कुछ लग रहा है कि पानी कुछ फोर्स के साथ इस सॉलिड को ऊपर की ओर पुश कर रही है। तो होता यह है कि जब भी कोई सॉलिड को किसी लिक्विड में हम डुबोते हैं तो वो लिक्विड नीचे से ऊपर की ओर एक फोर्स लगाती है। इस फोर्स को हम कहते हैं अपथ्रस्ट, या इसे हम बॉयंट फोर्स भी कहते हैं, बॉयंट फोर्स। तो हम क्या लिखेंगे कि when we take a solid inside a liquid, then the liquid exerts an upward force on the solid and this force is known as upthrust or buoyant force. तो क्या लिखेंगे हम डेफिनेशन में? When a solid is taken inside a liquid, the liquid exerts an upward force, यानी ऊपर की ओर लगने वाली force, on the solid which is called upthrust or buoyant force. और इसी फोर्स के कारण ही जब लिक्विड में हम कोई सॉलिड को डुबोते हैं तो वो हल्की हो जाती, it feels lighter. ठीक है, आज हम लोग यहीं तक पढ़ेंगे। इसके बाद वाली जो वीडियो होगी वो होगी आर्किमिडीज प्रिंसिपल, जिसमें हम इस बॉयंट फोर्स की फिर से डिस्कशन करेंगे थोड़ी बहुत, और आर्किमिडीज प्रिंसिपल का एप्लीकेशन भी हम लोग पढ़ेंगे कि उसकी मदद से क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। That we will discuss in the next video. तब तक के लिए bye, and my earnest request to all of you that if you like the video then subscribe my channel and also put a like. Thank you.